परिजय बच्चों, आज हम जैव प्रोद्दोकिकी एवं उसके उप्योग के बारे में जानेंगे वहाँ सेर, ये रोचक लग रहा है हाँ, इसलिए मुझे कौन बताएगा कि जैव प्रोद्दोकिकी क्या है? आपने सही बताया रितू, क्या कोई मुझे बता सकता है कि जैव प्रोद्दोकिकी का उप्योग किन प्रक्रियाओं के लिए किया जाता है? सेर, ऐसी अनेक प्रक्रियाओं हैं जिन के लिए जैव प्रोद्दोकिकी का उप्योग किया जाता है जैसे की रूगों की पहचान करने के लिए जीन इस्थानांतरन आ दी बहुत अच्छे प्रतीक आओ अब विस्तार से अध्यन करें इस पार्ट में आप जय प्रोद्दोकी की एवं उसके उप्योग के बारे में जानेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे क्रिशी में जय प्रोद्दोकी की के उप्योगों की व्याख्या करना चिकिसा में जय प्रोद्दोकी की के उप्योगों की व्याख्या करना जीन चिकिसा की व्याख्या करना आड़मिक निदान का वर्रणन करना, पार जीवी जन्दूँ और उनके उप्योगों की व्याख्या करना और नैतिक मुद्दों की चार्चा करना क्रिशी में जैव प्रोद्दोगिकी का उप्योग विशिष्ट उप्योगों हेत्व किसी उत्पात को बनाने या रुपांतरित कर दें, पौधों या जन्दूँ में सुधार कर दें के लिए जीवानू, वाइरस, कवक, येस्ट, जन्तुक कोशिका, पादप कोशिका आदी जैसे सजीव जीवों का उप्योग करने वाली प्रो प्रोद्दोकिकी को विस्तार से परिभाशित किया जाता है। क्रिशी में जैव प्रोद्दोकिकी एक कारगड तरीका है, जिसके दोरा उन फसलों को तयार किया जाता है, जो हमारे बदलते वातावरण में बहतर प्रदेशन कर सकें। इनमें से कुछ पीड़क प्रतिरोध प्रतिरोधी, सूखा प्रतिरोधी, लवन सहनशील, उश्मा प्रतिरोधी फसलों का विकास शामिल है। जब प्रयोक शाला में एक जीव के जीन को दूसरे जीव को सुथारने या परिवर्तित करने के लिए अभिप्राय पूर्वक इस्थानांत्रित किया जाता है, तो अन अनुवन्शिक्ता रूपांतरित जीवों का उप्योग अनुवन्शिक्ता रूपांतरित पौधे कई तरह से उप्योगी हो सकते हैं। कीट पीड़क प्रतिरोधी पौधों के कारण कमपीड़त नाजी का उप्योग करने की आविशक्ता होती है। आर्थिक रूप से अधिक अनुकूल क्योंकि पीड़क नाशी वायू, बिद्दा और चल में नहीं जाते हैं। फसल की अधिक पैदावार आनुवन शिक्ता, रुपान्तरित फसलों को उन विटामिनों से भरपूर बनाया जा सकता है, जिनकी कुछ प्रधान किस्मों में कमी हो सकती है। प्योग, बीटी कपास, बैसिलस, थोरिन, जेन, सीज, द्वारा उत्पन, क्राई प्रोटीन, विभिन कीट पीड़कों के विरुथ, प्रभावित जैव कीट नाशक होते हैं। क्राई जीव विशों को डिम्ब आंतर लियूमन में सक्रिये प्राग जीव विश के रूप में उत्पन किया जाता है। जीव विश आयनिक छिद्रों को बनाने वाली कला में स्वल्प लकन और अंतर वेशन को प्रेरित करने वाले ग्राहियों से जुड़ जाते हैं, जो कोशिकाओं और डिम्ब को मार देते हैं। कीटों का हमला एक गंभीर क्रिशी समस्या है, जिससे उपज काफी कम हो जाती है और उत्पादन गुणमत्ता घर जाती है। कीटों के कारण खेतों में और साइलों में भंडारन के दोरान नुकसान हो सकता है। प्रतेक वर्ष कीट दुनिया भर की खादे फसलों का लगभग 25 प्रतिशत भाग नश्ट कर देते हैं। RNA अंतरक्षेप द्वारा विश्ष्ट जीन को निश्क्रिय करना इस समस्या का वांचनिय प्राकृतिक समधान है। 203 RNA मध्यवर्थी अंतरक्षेप RNAI जीवों में जीन अभिव्यक्ति को निश्क्रिय करने की सरल और तीवर्विधी है। किसी जीन का निश्क्रिय होना RNA का छोटे छोटे RNA में निमनी करन का परिडाम है। जो समझात दूत RNA को लक्षित करने के लिए रिबॉन्ड यूक्लियेज को सक्रिय करते हैं। और शदियों में जैव प्रोद्धुकी की का उप्योग। अनुवन शिक्ता निर्मित इंसुलिन। इंसुलिन एक हार्मोन है जो अगनाशे द्वारा उत्पन होता है और जो ग्लुकोस के स्तर को नियंत्रित करता है। इंसुलिन दो पॉली पेप्टाइड श्रिंखलाओं का बना होता है। श्रिंखला A और श्रिंखला B जो आपस में डाई सल्फाइड से द्वारा जुड़ी होती है। बीटा कोशिकाओं में इंसुलिन प्राग हार्मोन कन्वर्टेज तथा एक्सो प्रोटीएज कार्बोकसी पेप्टाइड एज ए कहलाने वाले प्रोटीन अभगटक एंजाइम की क्रिया द्वारा प्राग इंसुलिन पूर्व वर्ती अनू से संशलेशित होता है। प्राग इंसुलिन के ये रुपांतरण अनू के केंद्रिय भाग अर्थात C-Peptide को प्राग इंसुलिन के C और N अंतस्थ सिरों से हटा देते हैं। शेश, पॉली पेप्टाइड P और A श्रेंखलाएं आपस में डाई सल्फाइड बंधों द्वारा जुड़े होती हैं। परिपक वो इंसुलिन में C-Peptide उपस्तित नहीं होता है। जीन चिकिस्था अनुवन्शिक दोशों को सही करने के क्रम में अनुपस्तित या दोशपून जीन की जगह कोशिकाओं में सामाने जीनों को प्रवेश कराना जीन चिकिस्था कहलाती है। एक कोशिका के जीनों में नया जीन प्राप्त करने के लिए इसे समवहक क्यलाने वाले एक अनू में किया जाना चाहिए। वर्तमान में उप्योग किये जा रहे सबसे सामानने समवाहक विशाणूं हैं जो प्रकृतिक रूप से आक्रमन कारी कोशिकाएं हैं और अपने अनुवन्शिक बदार्थ को कोशिका के जीनों में प्रवेश कराती हैं। एक समवाहक के रूप में विशाणूं का उप्योग करने के लिए विशाणूं के चीनों को हटा कर कोशिका के लिए निर्धारित नई जीन को प्रतिस्थापित किया जाता है। जब विशाणूं कोशिका पर हमला करेगा तो ये अपने अनुवन्शिक बदार्थ प्रवेश क एक सफल इस्थनांतरण के परिणाम सरूप लक्षित कोश्का में अब नया जीन होगा, जो दोशपून जीन द्वारा उत्पन समस्या को सही करेगा। विशानों जिनका संभागों के रूप में उप्योग किया जा सकता है, उनमें शामिल हैं रेट्रो वाइरस जैसे HIV, एडिनो वाइरस, एडिनो संबंध वाइरस और सरल परी सफ्र विशानों। आणविक निदान किसी उतक या तरल में प्रोटीन, डिने, आरेने जैसे अणवों के अध्यम द्वारा रोगों की पहचान करने की प्रक्रिया आणविक निदान कहलाती है। प्रजयो मारकर का उप्योग, औशद प्रतिक्रिया, औशद उपापचय, प्रतिकूल प्रभाव और रोग प्रगती को प्रभावित करने वाली अनुवन्शिक विभिनताएं। आउशद या नैदानिक संयोजन का विकास और चिकिस्ये उप्योग, उभरती हुई फार्मेको जिनोमिक और आणविक नैदानिक प्रद्योगी की नैदानिक और व्यक्तिकत चिकिस्या में विनियामत मुद्दे। पार्जीवी जन्तु ट्रांस्जेनिक एनिमल्ज्, जन्तु जिनकी आणवशिक विशेष्टाओं को एक रुपांतरित जीन द्वारा या आनवशिक प्रद्योगी की तकनिक का उप्योग करके दूसरे जीव से प्राप्त जीन के अंतर वेशन द्वारा बतल दिया गया पारजीवी जन्तुओं के उत्पादन के सामानिकारण हैं। उस कल्याने वाले अनुवन्शिक्ता निर्मित चूहा बनाने में प्रमुक वग्यानिक सभलता मिली। जिसमें विभिन मानव कैंसरों के विकास को बढ़ावा देने वाला जीन है। पारजीवी जन्तुओं का उप्योग। मानव कल्यान के लिए इन जन्तुओं के लाभों को निम्निक शित्रों में वर्गिक क्रित किया जा सकता है। क्रिशी, आउशधी और उद्योग। क्रिशी उप्योग, प्रहजनन, पारंपरिक प्रहजनन अधिक समय लेने वाला मुश्किल कार है। जह प्रधुकिकी के उप्योग से कम समय में और अधिक परिशुद्धता के साथ जन्तुओं में विशेश्दाओं को विक्सित करना संभव हो गया है। इसके लाभा उपज बढ़ाने के लिए किसानों को एक आसान तरीका भी प्रदान करता है। गुणवत्ता पारजीवी गाएँ अधिक दूद उत्पर्ण करती हैं, या कम लेक्टोज या कॉलेश्टरोलवाला दूद उत्पर्ण करती हैं। सुवर और पशु जिन में अधिक मास होता है, भेड जो अधिक उण देती हैं। रोग प्रतिरोध वैक्यानिक रोग प्रतिरोधी जंतूँ को उत्पर्न करने के लिए प्रयासरत हैं जैसा की इन्फुेंजा प्रतिरोधी सुवर लेकिन चीन की बहुत ही सीमि संक्या वर्तमान में पालतू जानवरों में रोगों के प्रतिरोध के लिए सिम्मेदार है जिकिस्सा उप्योग जीनो ट्रांस्प्लांटेशन पारजीवी स्वर प्रतिरोपन अंगों की कमी को पूरा कर सकते हैं पोशन संपूरक और औशधियां इंसुलिन, व्रिद्धी हार्मोन और रुधेर इसकंदन रोधी कारकों को पारजीवी गाए, भेड या बकरी के दूस से शिग्र ही प्राप्त किया जा सकता है या पहले से ही प्राप्त किया जा चुका है मानव जीन चीकिस्सा मानव जीन्जी के समय जीन की दोशपून प्रतिलिपियों वाले व्यक्ति के जीनों से जीन की समाने प्रतिलिपी जोड़ना शामिल है पांच हजार नामित अनुवन्शिक रोगों के उपचार की संभावना बहुत अधिक है और पार जीवी जन्तू एक महत पूर्ण भूई का निभा सकते हैं और द्योगिक उप्योग सन 2001 में कैनेड़ा में नेक्सिया जैव प्रोधुगिकी के दो वग्यानिकों ने दूद पिलाने वाली बक्रियों की कोशिकाओं में स्पाइडर जीन को आपस में जोड़ दिया बक्रियों ने अपने दूद के साथ रेशम निर्मान आरंब कर दिया और बाल्टी में अपने शरीर से महीन रेशम के सूत्रों को स्रावित किया दूसे पॉलिमर सूत्रों को निकाल कर और उनको धागों में बुनकर वग्यानिक एक हलका कठोर लचीला पदार्थ बना सकते हैं जिसका उप्योग, सहन्निवर्दी, चिकिस्सा में सूक्ष्म सीवन और टैनिस रेकेट के तार जैसे अनुप्रयोगों में उप्योग किया जा सकता है नैतिक मुद्दे जीवों के अनुवन्शिक रूपांतरण के तब अप्रत्याशित और अवांचनिये प्रभाव हो सकते हैं जब ऐसे जीवों को पारिस्थित की तंत्र में सन्निविष्ट कराया जाता है जन सेवां के लिए ऐसे जीवों के रूपांतरण और उप्योग से अनुमत एककस्र की समस्याएं भी उत्पन्न हुई हैं इसलिए भारत सरकार ने संगठन इस्थापित किये हैं जो आनुवन्शिक रूपांतरण की वैधानिक्ता और जन सेवा के लिए आनुवन्शिक्ता रूपांतरित जीवों के सन्निवेश की सुरक्षा की बारे में निरणें लेने के लिए अधिक्रित हैं ऐसा ही एक संगठन अनुवन्शिक अभियांतर की संतुती सम्मिती यानि G.E.A.C. है सन 2001 और 2002 में भारत में 93 मिलियन टन चावल का उत्पादन हुआ और 2011 और 2012 तक सरकार का लक्ष 129 मिलियन टन चावल उत्पादन का है बायो पाइरेसी बायो पाइरेसी प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली जैवरासाइनिक या आनुवन्शिक सामगरी का वैवसाइक रूप से उप्योग करने की कारेपणाली है विशेशकर एकस्व प्राप्त करके जो उस समुदाए जिससे ये उत्पन हुई है उसको उचित मौवजे का भुक्तान करने में विफल रहने पर भविश में इसके उप्योग को प्रती बंधित करती है भारत में उखने वाला पास्मती चावल अपने विशिष्ट स्वाद और सुगंद के लिए मशूर है लेकिन एक अमरीकी कमपनी ने अमेरीकन एकस्व वा ट्रेट मार्क कारियाले द्वारा एकस्व अधिकार प्राप्त कर लिया था इस कमपनी ने भारतिय किस्मों को अर्थ बंधिकिस्मों से संकरन कराकर बास्मती की नई किस्म विक्सित की क्या आप जानते हैं? अमेरीकी शूद करताओं ने एक प्रणाली विक्सित की है जिसमें नेले प्रकाश को सक्रिये करके किसी भी वांचित जीन को प्राप्त किया जा सकता है तथा टर्न आउन या टर्न आफ कर सकते हैं जो जैव प्रोद्दुगी की और चिकिस्सा में अनुसंधान के लिए हो सकते हैं ये पहली बार है जब DNA के विशिष्ट खंडों को टर्न आउन या टर्न आफ किया गया है उन्होंने American Chemical Society के जनल में प्रकाशित अपने शोध पत्रों में प्रकाश की तीवरता का उप्योग करके जीन अभिव्यक्ती के इस्तर को अनुकूल बनाने के बारे में जानकारी भी दी है साहरांश आईए हमने जो कुछ सीका है उसे संग्शेप में दोहराएं विशिष्ट उप्योगों है तू किसी उत्पात को बनाने या रुपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए जीवाणूं वाइरस, कवक, यीस्ट, जन्तु कोशिका, पादप कोशिका आदी जैसे सजीव जीवों का उप्योग करने वाली प्रद्योकिकी के रूप में जयव प्रद्योकिकी को विस्तार से परिभाशित किया जाता है RNA अंतर्क शेप दौरा विशिष्ट जीन को निश्क्रिय करना कीठ हमले की समस्या का वांचनिय प्राकृतिक समधान है अनुवंशिक दोशों को सही करने के क्रम में अनुपस्थित या दोशपून जीन की जगा कोशिकाओं में सामाने जीनों को प्रवेश कराना जीन चीकिस्ता कहलाती है किसी उतक या तरल में प्रोटीन, डीने, आरेने जैसे अनुवं के अध्यन दोरा रोगों की पहचान करने की प्रक्रिया आन्विक निदान कहलाती है जन्तू जिनकी आनुवंशिक विशेष्टाओं को एक रुपान्तरित जीन दोरा या आनुवंशिक प्रोट्वकिकी की तकनीक का उप्योग करके दूसरे जीव से प्राप्त जीन के अंदर विशन दोरा बतल दिया गया है पार जीवी जन्तू कहलाते हैं भारा सरकार ने संगठन इस्थापित किये हैं जो आनुवंशिक रुपान्तरण की वैथानिक्ता और जन्सेवा के लिए आनुवंशिक्ता रुपान्तरित जीवों के सन्निवेश की सुरक्षा की बारे में निरणय लेने के लिए अधिक्रित हैं बायो पायरेसी प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली जैवरासाइनी किया आनुवंशिक सामगरी का वैवसाइक रूप से उप्योग करने की कारेपनाली है विशेश कर एक अस्व प्राप्त करके जो उस समुदाय जिससे ये उत्पन हुई है उसको उचित मुआवजे का भुगतान करने में विफल रहने पर भविश में इसके उप्योग को प्रतिबंधित करती है प्रतिबंधित करती है